देश के प्रख्यात आर्टिस्ट एवं कला विश्रेशक सौरब भट की 90 वी कला प्रदर्शनी ललित कला अकादमी दिली में 18 अक्टूबर से आयजित होगी यह जानकारी अलोग आर्ट गैलरे के निदेशक गोवर्धन लाल भट ने दी उन्होंने बताये कि CSOI आर्ट गैलरी द्वरा ललित कला अकादमी में देश के प्रतिस्ठित एवं वरिस्ट 35 कलाकार इस प्रदर्शनी में हिस्सा लेंगे सौरब इस्थानी स्थर से लेकर अंतरास्टी इस्थर पर विश्व की कहीं देशों में अपनी कला को प्रदर्शित कर चुके हैं इंटरनेशनल आर्टिस्ट माइकल थॉमस फ्रॉम कोर्स प्रांस के साथ कलावित आर्टिस्ट रमेश कर्ग प्रख्यात आर्टिस्ट हिम्मश शाह वे शब्बिर हसन काजी ने एस भट के आर्ट वर्क्स की खुल कर तारिफ की और बताया की एस भट की कलाकरतियां आर्ट वर्ड में नई सोच और नई दिशा की और प्रेरित करती हैं खाली में बैंकॉंक में थाइलेंड में अपनी कला द्वारा भारत का मान बढ़ा चुके भटने बैंकॉंक में आर्ट विश्यक सेमिनार और वर्क शौप का भी आयोजन किया साथ ही आर्ट विश्यक के रूप में समसामियक आर्ट और इसके सामाजिक वे रास्टी उप्योगीता पर पत्र वाचन भी किया इसके पश्चा सौरफट की कला प्रदर्श्णी देश के प्रख्यात कला दिर्गा आई टी आर आर्ट गैलरी दिल्ली भी आयोजित की जाएगी मैं सौरफट भिलवाना से और दिल्ली ललित कला अकैडमी में ये मेरा नभ्यवाशो है और आज 20 तारिक को शाम को 6 बजे से ये इस एक्जिबिशन का उद्गाटन हुआ और यहाँ पूरे भारत वर्श से करीब 35 सेलेक्टेड आर्टेस ललित कला अकैडमी द्वारा एक्जिबिशन लगा रहे हैं और यहाँ मेरी काफी सारी पेंडिंग्स एक्जिबिट होई है जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाली पेंडिंग्स